Academy, this is Himanshu. जी हाँ, 55 Drug Inspector की वैकेंसी के बारे में बात करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। कंप्लीट बात करेंगे क्या नोटिफिकेशन है, क्या कुछ एलिजिबिलिटी रहने वाली है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, फार्मा रिगार्डिंग जितनी भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, news update, vacancy update, video lecture, study regarding video, सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। बात करेंगे, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं, जी हाँ, लगभग लगभग 55 Drug Inspector की ये वैकेंसी है। क्या कुछ नोटिफिकेशन रहने वाला है इसके बारे में कंप्लीटली बात करेंगे। जी हाँ, स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से 55 Drug Inspector की वैकेंसी का नोटिफिकेशन है। अब काफी सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि सर आज से ठीक छह महीने पहले ये एक और नोटिफिकेशन आया था, यही बिहार में 55 Drug Inspector की वैकेंसी आई थी, तो क्या कुछ ये वही नोटिफिकेशन है? तो जी हाँ, ये वही नोटिफिकेशन है जिसको कि रीओपन किया गया है, मतलब कि इसके नोटिफिकेशन जो है वापस से एप्लीकेशन फॉर्म चालू हो चुके हैं, जिसका चौबीस पाँच यानी कि आज से स्टार्ट हो चुके हैं और तीस पाँच यानी कि आज से पाँच दिन बाद इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। तो कंप्लीटली वीडियो को सुन लेना भैया, क्या कुछ नोटिफिकेशन है कंप्लीट बात करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए जो भी स्टूडेंट अवेयर नहीं है उस नोटिफिकेशन के बारे में, तो इस वीडियो के एंड में, मतलब जब ये वीडियो एंड होगा, इधर की तरफ आप एक नोटिफिकेशन देखेंगे वीडियो का, जिसमें कि इस नोटिफिकेशन के बारे में कंप्लीटली मैंने बात की थी, क्या नोट एलिजिबिलिटी है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एनालिसिस मतलब कि आपका पूरा Syllabus क्या रहने वाला है। तो ये वीडियो आप जरूर देखें, इस वीडियो के एंड में वो वीडियो मिलेगा जिसमें कि हमने इसके बारे में बात की है। ठीक है, अभी मैं ब्रीफली आपको बता देता हूं कि शुरुआत से लेकर अभी तक की, मतलब आज दिन तक की बात क्या है। बात कुछ इस प्रकार है कि ये नोटिफिकेशन जो है वो, ये जो वैकेंसी थोड़ी डिले हो गई थी, शायद कोर्ट में चली गई थी, तो इसको लेकर जो है आज एक नोटिफिकेशन आया है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो ये ऐसा कुछ नोटिफिकेशन आपके सामने खुला हुआ नजर आ रहा है, जिसमें कि ऐसा लिखा हुआ है उच्च न्यायालय पटना, यानी कि वहां की तरफ से आ, ये जो नोटिफिकेशन बिहार की तरफ से औषधि नियंत्रण यानी कि Drug Inspector की वैकेंसी को लेकर है, जिसके आवेदन पत्र भरने की पुनः प्रारंभ की जाती है, मतलब वापस से स्टार्ट कर लिया है, चौबीस पाँच स्टार्ट है, मतलब आज से, और तीस पाँच इसकी लास्ट डेट है। कहाँ मिलेगा ये नोटिफिकेशन? इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगा। सर जिन्होंने भर लिया है फॉर्म उनको भरना है क्या? तो यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए कि वैसे अभ्यर्थी जो पूर्व में आवेदन कर चुके हैं उनको वापस से भरने की जरूरत नहीं है। और लास्ट में आठ नंबर पॉइंट सबसे बढ़िया लगा कि भैया इस वैकेंसी का है ना वस्तुनिष्ठ या फिर मतलब एमसीक्यू या फिर आपका जो एग्जामिनेशन है, लिखित परीक्षा जुलाई 2023 में भी कंडक्ट हो जाएगी। ठीक है जी, ये सबसे बढ़िया है। तो ये क्या कुछ नोटिफिकेशन क्या कुछ रहने वाला है, तो यहाँ पे मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। नंबर चार पे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं important notice for drug inspector examination reopen. जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन यहाँ पे खुला हुआ। अब सर इसका एडवर्टीजमेंट क्या था, तो ये भैया इसका एडवर्टीजमेंट था, जिसमें क्या कुछ था, तो जी हाँ पचपन पचपन आपकी टोटल Drug Inspector की वैकेंसी थी। सर एलिजिबिलिटी क्या थी, तो जी हाँ बी फार्म कैंडिडेट जो है एलिजिबल थे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात थी नहीं।
अब सबसे मोस्ट पूछा जाने वाला सवाल, क्या सर फ्रेशर एलिजिबल थे? तो देखिए एज सच अभी का नोटिफिकेशन जो मैंने अभी वापस से डाउनलोड किया है उसमें भी ऐसा ही लिखा हुआ है, अठारह महीने का एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे चाहिए ही चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है, शेड्यूल सी का, शेड्यूल सी वन का। सर ये शेड्यूल सी वन क्या कुछ होता है? तो यहाँ पे देखिए शेड्यूल सी मतलब आप ऑफिशियल पीडीएफ भी यहाँ पे अटैच कर लिए, इससे आप पढ़ सकते हैं क्या कुछ ये नोटिफिकेशन रहता है। ठीक बात। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, सर यहाँ तक समझ में आ गया, सर इसका कुछ Syllabus डिफाइन है क्या? तो जी हाँ, इसका Syllabus भी डिफाइन है। और मैं एक और इंपॉर्टेंट बात आती है, सर क्या अदर स्टेट वाले यहाँ पे एलिजिबल है? तो जी हाँ, अदर स्टेट वाले यहाँ पे एलिजिबल है, कोई दिक्कत नहीं, बट आपको पास जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए। सर इसका पेपर जो है किस हिसाब से डिवाइड होगा? तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं प्रथम पत्र, द्वितीय पत्र, तृतीय और चतुर्थ में इसको बांटा गया है। पहले में आपका Pharmaceutics, फार्मास्यूटिकल एनालिसिस, दूसरे में मेडिसिनल केमिस्ट्री, Pharmacognosy, तीसरे में आपका एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, Pharmacology और चौथे में आपका Pharmaceutics और माइक्रोबायोलॉजी रहने वाला है। 50-50 नंबर के ये रहने वाले हैं, 50 नंबर नंबर आएंगे, दो-दो घंटे की इसकी अवधि यानी कि टाइम पीरियड दे रखा है। ठीक है, यहाँ तक चीजें हमने बहुत ही इजी तरीके में समझ ली, यहाँ तक क्लियर हो गया। सर इसका कुछ डिफाइन, ये देखिए यहाँ पे Syllabus है क्या? तो जी हाँ, यहाँ पे आप जैसे ही Syllabus पे क्लिक करेंगे तो एक बड़ा सा लंबा चौड़ा Syllabus जो है वो आपके सामने खुला हुआ नजर आ जाएगा। इसके बारे में भी हम बात करेंगे। क्या है सर? तो देखिए Pharmaceutics में टैबलेट है, कैप्सूल, इमर्शल, ये भी सारा हिंदी में लिखा हुआ है, बहुत अच्छी बात है। फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में लिमिट टेस्ट वगैरह सब कुछ यहाँ पे दे रखा है। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में स्टेरॉइड्स, Pharmacognosy में राउल्फिया, सिनकोना, और नेक्स्ट एनाटॉमी फिजियोलॉजी में आप देख पा रहे हैं यूरिनरी सिस्टम, जितने भी आपके सिस्टम है Pharmacology में, है ना, ये फार्मास्यूटिकल Jurisprudence में, और ये कुछ आपका लंबा सारा इसका माइक्रोबायोलॉजी Syllabus रहने वाला है। यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई। तो देखिए जो भी स्टूडेंट को थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन है, इस वीडियो के एंड में इधर जो वीडियो मिलेगा, इस वीडियो के बारे में कंप्लीटली हमने बात की थी, तो वो आप जरूर चेक करें, सारे डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे। अभी के मैंने बता दिया, जी हाँ, 55 Drug Inspector की वैकेंसी का नोटिफिकेशन रीओपन हो चुका है, जिसकी लास्ट डेट 30/5/2023 रहने वाली है। जिन स्टूडेंट ने भर लिया था उनको भरना नहीं है, बी फार्म एलिजिबल है, एक्सपीरियंस मांग रहे हैं, अदर स्टेट वाले भी एलिजिबल हो सकते हैं। यहाँ पे आप जैसे ही फॉर्म भरेंगे तो आपको दिखेगा कि आप अदर स्टेट से हैं, तो आपको अदर स्टेट से क्लिक करके आगे बढ़ना है। ठीक है जी। अब अप्लाई कैसे करना है, तो ये ऑफिशियल ऑनलाइन है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अप्लाई ऑनलाइन, क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे तो BSP online application okay दबाइए, ओके दबाइए, जैसे आगे बढ़ेंगे तो अब नेक्स्ट क्या है, ये आगे इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पहले पे Drug Inspector जिसका रजिस्ट्रेशन आज से स्टार्ट हुआ है, 30 को खत्म है। डाउनलोड एडवर्टीजमेंट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, वही एडवर्टीजमेंट है। ठीक है जी, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये एडवर्टीजमेंट भी आपके सामने खुली हुई नजर आ जाएगी।
ठीक है, ओपन कैसे करनी है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये एडवर्टीजमेंट जो है वो आपके सामने ओपन हो चुकी है, जिसमें कि हमने अभी बात की। ठीक है, अब अप्लाई, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये अप्लाई ऑनलाइन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये अप्लाई एप्लीकेशन आपके सामने है, इसको आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए, तो कैसा लगा मित्रों जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और हाँ, जो स्टूडेंट ने ये फॉर्म भर दिया था तो आप लोग बताएं कि ये वैकेंसी जो है वो कोर्ट में जाने का क्या रीजन था, इतना डिले क्या कुछ होने वाला है, क्योंकि देखिए जो वहाँ के लोकलाइट स्टूडेंट है वही सारा डिटेल में बता सकते हैं। तो जिसको भी बहुत ज़्यादा डिटेल में इंफॉर्मेशन तो जरूर कमेंट करके बताएं ताकि सब तक ये बात जो है वो पहुंचे। चलिए, तो फाइनली कंक्लूड करूंगा, 55 पोस्टें हैं, अटेनमेंट का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं और यहाँ पे अदर स्टेट वाले भी एलिजिबल हैं। Syllabus हमने बात कर ली। तो ऐसे ही फार्मा रिगार्डिंग देखिए ऑल ओवर इंडिया में जो भी नोटिफिकेशन आता है, स्टडी रिगार्डिंग, फार्मा रिगार्डिंग, मतलब फार्मा रिगार्डिंग एक भी नोटिफिकेशन हम छोड़ते नहीं है भैया। तो अपडेट रहने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, स्टडी रिगार्डिंग बात करने के लिए, कैसे तैयारी करनी है, इसके लिए चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। Keep watching.